Welcome guys, welcome to my channel. आज हम लोग आरपीएससी का पीजीटी ECONOMICS का जो Question Paper हमने स्टार्ट किया हुआ था, इस Question Paper को आज हम कंप्लीट कर देंगे और इसकी पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और आप लोगों को पता ही होगा, आज htet ECONOMICS को लेकर न्यूज़पेपर में एक न्यूज़ आई है कि आपका htet ECONOMICS का जो एग्ज़ाम है वो दिसंबर के फर्स्ट वीक में होगा। जल्दी उसका नोटिफिकेशन भी आ जाएगा, तो जो भी इंफॉर्मेशन रहेगी वो आप तक मैं पहुंचा दूंगी। इसके अलावा अगर अभी तक भी आपने htet ECONOMICS की प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं की है तो आपको प्रीवियस ईयर Question Paper की हेल्प से किस तरीके से htet ECONOMICS को प्रिपेयर करना चाहिए, ये वाली वीडियो भी हम डिस्कस कर चुके हैं, तो आप चैनल पर जाकर उसको देख सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो आपको पता होना चाहिए कि हम बहुत लंबे टाइम से different different previous year Question Papers ECONOMICS के सोल्व कर रहे हैं, तो आप चैनल पर जाकर उन्हें देख सकते हैं। स्पेशली htet ECONOMICS का एग्ज़ाम नज़दीक है, तो इसके तो हमने सारे previous year Question Papers solve किए हुए हैं। आज का जो हमारा Question Paper है, इसका जो फर्स्ट क्वेश्चन है, इसमें देखिए क्या पूछा गया है। क्वेश्चन में पूछा गया है which of the following model consider the case where unemployment is associated with balance of payment surplus और डेफिशिएंट। क्वेश्चन में ये बोला है कि आपको ऑप्शन दिए गए हैं चार, इन चार ऑप्शंस में से कौन सा मॉडल है जो कि आपको बताता है कि बैलेंस ऑफ पेमेंट के सरप्लस का और डेफिशिएंट का जो संबंध है किसके साथ है, अनएम्प्लॉयमेंट के साथ है। फर्स्ट ऑप्शन है Mundell Fleming model, Swan model, Solow model, Domar model. आप लोगों को पता है कि स्वैन मॉडल भी, सोलो मॉडल भी, डोमर मॉडल भी, ये सब आपके ग्रोथ के मॉडल हैं। सिर्फ मंडल फ्लेमिंग मॉडल ही ऐसा मॉडल है जिसका संबंध बैलेंस ऑफ पेमेंट के सरप्लस से है, डेफिशिएंट से है और एक करेंसी जो होती है कंट्री की किस तरह से वो डिवेलुएट करती है और बैलेंस ऑफ पेमेंट पे क्या इम्पैक्ट पड़ता है, ये सब आपको मंडल फ्लेमिंग का जो मॉडल है आपका मुंडेल फ्लेमिंग मॉडल, ये आपको समझाता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या बोला गया है, आपको मैथमेटिकल क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन में पूछा है if four y minus five x is equal to fifteen, regression line है, ये किसकी रिग्रेशन लाइन है, वाई ऑन एक्स, मतलब आपको ये बी वाई एक्स गिवन है और आपको कोरिलेशन कोफिशिएंट आर की वैल्यू क्या गिवन है, zero point seven five given है और आपसे क्वेश्चन में पूछा है बी एक्स वाई की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है। तो आपको पता है आपका स्टैट के अंदर एक फॉर्मूला होता है, हम क्या करते हैं, हम करते हैं B X Y into B Y X और इसका कर देते हैं अंडर रूट, उसके बाद आपका निकल जाएगा, क्योंकि आपके पास बी वाई एक्स की लाइन गिवन है और कोरिलेशन कोफिशिएंट कितना रहेगा ये भी आपको क्वेश्चन में गिवन है। ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों के लिए सॉल्व किया हुआ है, आप डायरेक्टली उसको देख लीजिए किस तरह से हमने क्वेश्चन सॉल्व किया है। अभी मैंने आपको बताया कि आपका बी एक्स वाई और बी वाई एक्स ये फॉर्मूला रहेगा और आपने क्या देखा, यहाँ पर आपके पास ये इक्वेशन थी four y minus five x is equal to fifteen और ये कौन सी इक्वेशन बनानी है आपको, बी वाई एक्स बनानी है। अब आप क्या कीजिए, फोर वाई इधर का इधर रहेगा, फिफ्टीन ये माइनस का फाइव एक्स है तो इधर आकर प्लस का फाइव एक्स हो जाएगा, ठीक है। उधर फिर क्या करो आप, y की वैल्यू निकालो, y की वैल्यू क्या आएगी, यहाँ फोर वाई है तो y चला जाएगा डिवाइड में, सॉरी फोर चला जाएगा डिवाइड में, तो y की वैल्यू आपकी क्या आएगी, आपकी आएगी fifteen by four plus four by five by four x. तो आपको सिर्फ एक चीज़ करेक्ट करनी है जो मैंने नहीं लिखी, ये आपका बी एक्स वाई नहीं है, ये वैल्यू आपकी बी वाई एक्स की है। क्या वैल्यू निकली आपकी, फाइव बाई फोर, ये आपकी बी वाई एक्स की वैल्यू है। उसके बाद और कुछ नहीं करना, आपने जो है इसको पुट कर देना है। अब देखिए आपको कोरिलेशन कोफिशिएंट की वैल्यू कितनी गिवन थी, zero point seven five, B X Y हमें निकालना है और बी वाई एक्स की वैल्यू हमारी क्या निकली है, four by five, sorry five by four. अब हम क्या करेंगे, रूट हटाने के लिए स्केयरिंग कर देंगे बोथ साइड। जब हम स्केयरिंग करेंगे बोथ साइड तो यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव का स्केयर और यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर five by four into B X Y आ जाएगा।
अब आप 0.75 का स्केयरिंग करेंगे तो आपका 0.5625 आएगा और आपका 5 बाई फोर इंटू बी एक्स हो गया। अब आपको क्या करना है, बी एक्स वाई की वैल्यू निकालनी है, तो ये इधर क्रॉस मल्टीप्लाई में होकर उल्टा हो जाएगा, फोर बाई फाइव हो जाएगा। इसके साथ जब आप इसको डिवाइड करोगे तो आपका बी एक्स वाई की वैल्यू 0.45 आ जाएगी और यही इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर भी रहेगा। तो आप देख लीजिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट में 0.45 वैल्यू आपको गिवन है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन भी आपका एक मैथमेटिकल क्वेश्चन है। क्वेश्चन में क्या गिवन है, कहते हैं एक सिंगल थ्रो हुआ टू डाइज, ठीक है, दो डाइज है तो उनका एक थ्रो किया गया, तो क्वेश्चन में बोला गया है कि क्या प्रोबेबिलिटी है कि उनकी जो टोटल आए ना टू डाइज का एटलीस्ट टेन आए। अगर कहीं पर लीस्ट वर्ड लग जाता है तो इसका मतलब है दो डाइस को उछालने पर या तो दस आए या फिर इससे दस से ज़्यादा भी जो आएगा वो हम क्या करेंगे, काउंट करेंगे। क्वेश्चन आपको समझ आया? एक डाइस को मतलब दो डाइस को एक बार उछाला जाता है और उन दोनों का जो सम आना चाहिए टेन तो आना ही चाहिए, टेन से जितनी बार भी ज़्यादा आएगा वो भी आप काउंट करेंगे, फिर आपको प्रोबेबिलिटी बतानी है। तो आपको पता है ये क्वेश्चन भी मैथमेटिकल क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को भी मैंने सोल्व किया है। अब आप देख लीजिए जब एक डाइस में टोटल नंबर ऑफ जो आउटकम होते हैं वो कितने होते हैं, एक डाइस में क्या होते हैं, सिक्स होते हैं, तो टू डाइस में कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स होगा। अब यहाँ पर हमें क्वेश्चन में क्या पूछा है कि हमें क्या प्रोबेबिलिटी बतानी है कि दो डाइस में सम जो है एटलीस्ट क्या है, टेन आए या टेन से ज़्यादा आए। लीस्ट का मतलब ये यहीं पर ये है। अब आप देखिए फोर और सिक्स का पेयर, फर्स्ट पेयर ये हो गया, फाइव और फाइव का पेयर, सेकंड पेयर ये, फाइव और सिक्स का पेयर, थर्ड पेयर फाइव और सिक्स कितना हो गया, इलेवन ना, और सिक्स और फोर का पेयर, और उसके बाद सिक्स और फाइव का पेयर, सिक्स और सिक्स का पेयर, टोटल कितने पेयर बन गए यहाँ पर, टोटल पेयर बन गए आपके one two three four five six, तो आपके छह पेयर बन गए। टोटल नंबर ऑफ आउटकम कितना है, थर्टी सिक्स। तो इस क्वेश्चन का जो आपका राइट आंसर रहेगा probability of total at least ten, one by six आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the relationship between the environment quality and economic development is explain. Question में क्या बोला है कि वो रिलेशनशिप कि एक तरफ हम इन्वायरमेंट की क्वालिटी को मेजर करते हैं और दूसरी तरफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट को मेजर करते हैं, तो आप किस कर्व की हेल्प से ऐसा कर पाते हैं? तो आपको पता है इन्वायरमेंट इकोनॉमिक्स जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर हम इन्वायरमेंट कुज़नेट्स कर्व पढ़ते हैं, और जो इन्वायरमेंट कुज़नेट्स कर्व होता है वो आपको यही बताता है कि जिस तरह से एक देश विकास करता है तो कहीं ना कहीं हम इन्वायरमेंट को हार्म करते हैं, इनके बीच में एक रिलेशनशिप होता है। तो ये कर्व आपका इन्वायरमेंट कुज़नेट्स कर्व या इन्वायरमेंट कुज़नेट्स हाइपोथेसिस से हम एक्सप्लेन करते हैं। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब जो बाकी के बचे हुए क्वेश्चंस है ना, उसमें मैं आपको क्वेश्चन समझा दूंगी और राइट आंसर समझा दूंगी, क्योंकि अगर मैं सभी ऑप्शंस को पढ़ूंगी तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और आप लोग भी बोर हो जाएंगे और ये Question Paper हमारा कंप्लीट नहीं होगा। अब आप देखिए 97 से जो क्वेश्चन है 98 से 127, ये जो क्वेश्चन आपके रहेंगे ये आरपीएससी में टीचिंग से रिलेटेड है, साइकोलॉजी से रिलेटेड है, वो हमारे इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन नहीं है। अब आपको क्वेश्चन में पूछा क्या है, अगला क्वेश्चन देखिए 128 क्वेश्चन, 128 क्वेश्चन में पूछा है who has defined economics as a, economics is a science which study human behaviour as a relationship between and and scarce mean with an alternate use. ये यहाँ पर अर्थशास्त्र की, अर्थशास्त्र हमारा एक दुर्लभ संसाधन है और उसके किस तरह से अल्टरनेट यूज होते हैं, और ये एक साइंस है। ये जो स्टेटमेंट है ये किन्होंने दी, ये हमसे क्वेश्चन में पूछा है। तो रॉबिन्सन ने अर्थशास्त्र को एक साइंस बोला और एक ऐसी साइंस बोला जो ह्यूमन के बिहेवियर को बताएगी कि किस तरह से उसके पास स्कार्स होता है संसाधनों का और इसके अल्टरनेट यूजेस होते हैं। तो ऑप्शन नंबर फोर आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, वॉन्टलेस डेफिनेशन ऑफ इकोनॉमिक्स, अर्थशास्त्र की वॉन्टलेस जो डेफिनेशन है वो किन्होंने दी है? तो वॉन्टलेस डेफिनेशन जो है अर्थशास्त्र की जे के मेहता ने दी है। तो ऑप्शन नंबर फोर आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला है, एक capitalist economy is known as, एक पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को हम क्या बोलते हैं? पूंजीवादी जो अर्थव्यवस्था होती है वो मार्केट इकोनॉमी होती है, जो कि डिमांड एंड सप्लाई के हिसाब से काम करती है और उसी हिसाब से वो चलती है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला है which of the following statement is incorrect. चार स्टेटमेंट आपको गिवन है, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? तो ये प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व को लेकर क्वेश्चन है। तो पहली स्टेटमेंट पढ़िए, production possibility curve is positively slope. आपने क्या देखा, हमारा production possibility curve negatively slope होता है। तो इन्होंने फर्स्ट स्टेटमेंट में बोल दिया कि आपका प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व क्या है, पॉजिटिवली स्लोप है। तो यहाँ पर पहली स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट है और आपसे क्वेश्चन में पूछा भी यही है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब बाकी के सभी ऑप्शंस, सेकंड ऑप्शन भी इजी है कि production possibility curve is negatively slope, ये बात सही है कि वो नेगेटिवली स्लोप होता है ना। थर्ड ऑप्शन देखिए, इकोनॉमी जो है हमारी ऑपरेट करती है प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व के अंदर ही और कहीं ना कहीं। थर्ड ऑप्शन मैं आपको समझा देती हूँ क्योंकि ये थोड़ा डिफरेंट है। इसमें क्या बोल रहा है, प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व के अंदर हमारी इकोनॉमी ऑपरेट करती है। मतलब अगर हमारे देश में उत्पादन प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व के ऊपर होता है तो तो है एफिशिएंट उत्पादन, लेकिन अगर अंदर होता है तो इसका मतलब है कि हम अपने संसाधनों का कम प्रयोग कर रहे हैं। तो ये सिचुएशन आपकी कहीं ना कहीं अंडर एम्प्लॉयमेंट को भी दिखाती है, क्योंकि आपको जितने संसाधनों को काम देना चाहिए आपने उससे कम संसाधनों को काम दिया हुआ है। यहाँ पर ये बात बोली गई है। तो यहाँ पर इनकरेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा। अगर आपको फिर भी कोई पॉइंट नहीं समझ आता तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कमांड इकोनॉमी में सेंट्रल प्रॉब्लम कौन सॉल्व करता है? कमांड इकोनॉमी एग्जाम्पल के लिए आप बोल सकते हो साम्राज्यवादी अर्थव्यवस्था, जहां पर जैसे चाइना की इकोनॉमी, तो चाइना की इकोनॉमी में जो सेंट्रल प्रॉब्लम होती है, केंद्रीय समस्याओं को कौन सॉल्व करता है, तो उनकी एक सेंट्रल प्लानिंग अथॉरिटी होती है, वो वही समस्याओं को सॉल्व करती है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, the central problem of an economy for whom to produce. एक अर्थव्यवस्था में जो केंद्रीय समस्या है कि कौन जो है पैदा करेगा, किसके लिए आपने पैदा करना है, हुम टू प्रोड्यूस, किसके लिए आपको पैदा करना है, इसका संबंध किससे है, तो इसका जो संबंध रहता है वो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम से है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, if the opportunity cost is decreasing then production possibility curve. आपको पता है हमारा जो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट अगर डिक्रीजिंग होता है तो प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी जो कर्व होता है वो आपका क्या होता है, कन्वेक्स टू द ओरिजिन होता है। अगर आपका क्या है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट इंक्रीजिंग है तो प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व आपका क्या होता है, इस तरह का होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपसे क्या पूछा क्वेश्चन में, अगर आपकी अवसर लागत घटती हुई हो तो प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व क्या होगा, हमारा प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व इस तरह से बनेगा और कन्वेक्स टू द ओरिजिन होगा। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला है, which of the following would not result in rightward shift of production possibility curve. यहाँ पर क्वेश्चन में ये पूछा है कि आपके पास प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व है, इन ऑप्शंस में से कौन सा एक ऐसा ऑप्शन है जिसकी वजह से आपके प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व में राइटवर्ड शिफ्ट नहीं आएगा। फर्स्ट है इंक्रीज इन इन्वेस्टमेंट। अगर कोई इकोनॉमी अपनी इन्वेस्टमेंट को बढ़ाएगी तो उसके उत्पादन के संसाधन बढ़ेंगे, उत्पादन बढ़ेगा तो production possibility curve right side जाएगा ही जाएगा। इंक्रीज इन अनएम्प्लॉयमेंट, अगर एक इकोनॉमी में अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है, अभी मैंने यही वाला एग्जांपल आपको समझाया, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ने का मतलब है कि आप अपने देश में उतने लोगों को काम नहीं दे पा रहे जितने लोगों को मिलना चाहिए, तो आप अपने देश में प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व के किसी भी अंदर पॉइंट पर प्रोडक्शन करोगे और आपका प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व क्या होगा, लेफ्ट वर्ड शिफ्ट करेगा। तो यही इस क्वेश्चन का राइट आंसर है कि अगर एक देश में अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा तो कभी भी आपका production possibility curve rightward shift नहीं करेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला है, which of the following is a cause for difference between price and cost.
कि किसकी वजह से किसी भी वस्तु के प्राइस में और उसकी कॉस्ट में डिफरेंस होता है। अब हम मार्केट में कोई भी चीज़ लेने जाते हैं तो मान लो कोई चीज़ हमें पाँच सौ रुपये की मिलती है, ठीक है, और वो चीज़ मान लो एक्चुअली में कितने की बनी है, दो सौ की बनी है, तो तीन सौ रुपये क्या होता है बीच में, तीन सौ रुपये बीच में क्या होता है, प्रॉफिट होता है। सबको प्रॉफिट कमाना होता है। तो यही रीज़न है कि प्राइस और कॉस्ट में क्या होता है, डिफरेंस होता है। तो ऑप्शन नंबर फोर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is a Gossen first law. Gossen का जो फर्स्ट लॉ है वो क्या है? आप लोगों को पता है जो गोसिन है, सर गोसिन, उन्होंने Economics में दो लॉ दिए, Gossen first law, Gossen second law. तो जो गोसिन का फर्स्ट लॉ है वो है law of diminishing marginal utility. ये इन्होंने बताया था कि जैसे जैसे एक पर्सन किसी भी चीज़ की एडिशनल यूनिट कंज्यूम करता रहता है, उसको उसे मिलने वाली जो मार्जिनल यूटिलिटी होती है वो घटती जाती है। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is an assumption of the theory of consumer behaviour. इनमें से कौन सी मान्यता को कंज्यूमर बिहेवियर जब हम टॉपिक पढ़ते हैं मानते हैं? तो फर्स्ट है consumer has a strong preference, नहीं। सैमुअल्सन की जो थ्योरम होती है रिवील्ड प्रेफरेंस की, तो उसमें तो हम कह देते हैं कि कंज्यूमर की प्रेफरेंस स्ट्रॉन्ग है, लेकिन जब हम रिवील्ड प्रेफरेंस को छोड़कर नॉर्मल स्टडी करते हैं तो वहाँ पर कंज्यूमर की जो प्रेफरेंस होती है उसकी वीक प्रेफरेंस होती है। अगला पॉइंट देखिए, ईच वांट इज नॉट वो सस्टेनेबल, मतलब कि हर एक इच्छा को संतुष्ट नहीं किया जा सकता, सेटिस्फाई नहीं किया जा सकता। कंज्यूमर इज रैशनल. आप कभी भी Economics पढ़ो तो Economics में हम पहली मान्यता ही पढ़ते हैं कि हमारा उपभोक्ता विवेकशील है, तो ये वाली बात बिल्कुल सही है, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, which of the following is not a assumption of consumer behaviour Marshallian analyse. आपको पता है कि कंज्यूमर बिहेवियर में मार्शल ने कार्डिनल अप्रोच दी थी, ठीक है, कार्डिनल अप्रोच दी थी उसने कंजप्शन में, तो उनमें से बहुत सी उसने अजप्शंस दी, तो कौन सी अजप्शन नहीं है? तो उसने बताया था कंज्यूमर रैशनल होता है, वो अपनी वांट्स को मैक्सिमाइज करना चाहता है। Marginal utility of money, money से आपको जो यूटिलिटी मिल रही है, जो संतुष्टि मिल रही है, वो कांस्टेंट होती है, ऐसा मार्शल ने माना था। लेकिन उसने कभी भी ये नहीं माना कि आपकी मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी जो है वो कांस्टेंट नहीं होती। तो ऑप्शन नंबर फोर आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the amount of good X that a consumer has to foregone in order to get additional unit of Y, then the total utility being same, it is called. यहाँ क्वेश्चन में बोला है एक कंज्यूमर क्या कर रहा है, एक्स कमोडिटी को घटा रहा है, पहले वो एक्स का कंजप्शन कर रहा था, एक्स का अपना कंजप्शन घटा रहा है और वाई गुड उसको पसंद आ रही है तो वाई के कंजप्शन को लगातार बढ़ा रहा है। और ऐसी स्टेटमेंट जो है अगर उसकी सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहती है तो इसको हम क्या बोलेंगे? फर्स्ट है डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी, नहीं, marginal rate of substitution of Y for X. अब उसने क्या किया है, marginal rate of substitution of X, उसने क्या कर दिया, एक्स को छोड़ दिया, यही बोला है ना उसने, एक्स को वो घटाता जा रहा है, तो इसका मतलब उसने मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन कर दिया एक्स का, एक्स का जिसको घटा रहा है उसको सब्स्टिट्यूट किया है, किसके लिए, फोर का मतलब होता है लिए, किसके लिए, वाई के लिए। जब अपने क्वेश्चन में ये कह रहा है कि कंज्यूमर एक्स को कम कंज्यूम कर रहा है, वाई का कंजप्शन वो बढ़ा रहा है, इसका मतलब उसने मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन कर दिया, किसका कर दिया, एक्स का कर दिया, एक्स को कम कंज्यूम कर रहा है, किसके लिए, वाई के लिए। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, falling portion of total utility curve. अब आपको पता है टोटल यूटिलिटी कर्व कैसा होता है, अब आप सब लोगों को पता है टोटल यूटिलिटी कर्व आपका ऐसा होता है, और आपको पता है यहाँ तक आपकी टोटल यूटिलिटी मैक्सिमम होती है, उसके बाद आपकी टोटल यूटिलिटी घटती जाती है। अब आप ये बोल रहे हैं जब आपकी टोटल यूटिलिटी घटती जाती है तो उस सिचुएशन में मार्जिनल यूटिलिटी कैसी होगी, घटती हुई होगी, बढ़ती होगी, जीरो होगी, नेगेटिव होगी। तो आप लोगों को पता है जब टोटल यूटिलिटी मैक्सिमम होती है तब मार्जिनल यूटिलिटी क्या होती है, जीरो होती है। और इसने क्वेश्चन में क्या बोल दिया, क्वेश्चन में हमसे पूछा क्या है, इस वाले पोर्शन के बारे में पूछा है कि जब आपकी टोटल यूटिलिटी घट रही है तो मार्जिनल यूटिलिटी कैसी है। अब आप देख लो मार्जिनल यूटिलिटी, यूटिलिटी जो है वो मेरी किसमें है, नेगेटिव में है। तो अगर आप क्वेश्चन को सोल्व हमेशा कैसे करो, डायग्राम की हेल्प से करोगे तो आपका क्वेश्चन कभी गलत हो नहीं सकता। तो यहाँ पर नेगेटिव मार्जिनल यूटिलिटी आपका राइट आंसर हो जाएगी।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में कुछ भी समझाने का नहीं है, आपसे ये बोला है कि आपको एक वो स्टेटमेंट दी होती है, marginal rate of substitution X Y is equal to marginal utility of X upon marginal utility of Y. तो आपको चार ऑप्शंस गिवन है, इनमें से कौन सा इनकरेक्ट है। अब मैं आपको आंसर तो बता देती हूँ, यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर जो मैं जो इक्वेशन दी गई है इक्वालिटी की वो इनकरेक्ट है, लेकिन आपको एक काम देती हूँ, आपको ये रीज़न बताना है कि ऑप्शन नंबर फोर ही क्यों इनकरेक्ट है। आपको रीज़न कमेंट सेक्शन में लिखना है। मैंने आपको आंसर बता दिया कि ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर गलत गिवन है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, a rational consumer allocate his income to. एक रैशनल कंज्यूमर क्या करना चाहता है, अपनी इनकम को किस तरह से एलोकेट करता है। एलोकेट मतलब एक कंज्यूमर को different different goods and services खरीदनी है, तो वो अपनी इनकम को किस तरह से एलोकेट करता है कि वो अपनी मार्जिनल यूटिलिटी को मैक्सिमाइज करना चाहता है, टोटल यूटिलिटी को मैक्सिमाइज करना चाहता है, या गुड्स परचेज को मैक्सिमाइज करना चाहता है, या एवरेज यूटिलिटी को मैक्सिमाइज करना चाहता है। अब आप सोचिए, आप एक कंज्यूमर है, आप किस चीज़ को मैक्सिमाइज जो है सबसे पहले अपनी इनकम से करना चाहेंगे। तो एक कंज्यूमर हमेशा अपनी टोटल यूटिलिटी को मैक्सिमाइज करना चाहता है, क्योंकि जिसने ECONOMICS नहीं पढ़ी उसको कभी भी मार्जिनल यूटिलिटी के बारे में कुछ पता नहीं होता। तो ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में है कंज्यूमर इक्विलिब्रियम विद रिस्पेक्ट, एक उपभोक्ता का संतुलन है, to any particular product is attain when marginal utility of product in terms of money will be equal to. अब आपसे पूछा है कंज्यूमर का जो इक्विलिब्रियम है ना वो कहाँ पर होगा। उन्होंने एक, एक सिचुएशन बोल दी कि मार्जिनल यूटिलिटी जो है प्रोडक्ट से जो एक मिलेगी वो किसके बराबर होनी चाहिए। अब आप लोगों को पता है कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में क्या सिचुएशन होती है, मार्जिनल यूटिलिटी उसने किस कमोडिटी को कंज्यूम किया उसको और उसकी किसके बराबर होनी चाहिए, उसके प्राइस के बराबर होनी चाहिए। यही तो हमारे संतुलन, एक उपभोक्ता के संतुलन की शर्त क्या होती है, वो क्या होती है कि जो भी उसने कंज्यूम की है गुड उसकी मार्जिनल यूटिलिटी किसके बराबर होनी चाहिए, उसी गुड्स के प्राइस के बराबर होनी चाहिए। तो यहाँ पर यही क्वेश्चन में पूछा कि कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में होगा और कब वो मार्जिनल यूटिलिटी जो है प्रोडक्ट की वो जो है किसके बराबर होनी चाहिए, तो प्राइस ऑफ प्रोडक्ट इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, according to Slutsky theorem income effect of price change for all inferior good. इन्होंने कहा कि सलस्की की जो थ्योरम में जो इंफीरियर गुड होता है वहाँ पर इनकम इफेक्ट कैसा होता है। तो आपको पता है इनकम इफेक्ट जो होता है इंफीरियर गुड्स के केस में आप लोगों को हमेशा पता है हमारा सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट ज़्यादा होता है इनकम इफेक्ट से, ठीक है। अब सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट ज़्यादा होता है किससे, इनकम इफेक्ट से। अब किसी भी ऑप्शन में आपको वो गिवन नहीं है, तो आपको पता है इंफीरियर गुड्स में हम क्या करते हैं, जैसे ही हमारी इनकम इंक्रीज करती है, एक तरफ हम इनकम लेते हैं, एक तरफ हम गुड्स लेते हैं। तो जैसे ही हमारी इनकम ने इंक्रीज किया, हमने कमोडिटी को कंज्यूम करना कम स्टार्ट कर दिया, क्योंकि इंफीरियर घटिया वस्तुएँ कोई भी खाना पसंद नहीं करता। तो इसीलिए सलस्की की थ्योरम में हमेशा आपका इंफीरियर गुड्स में इनकम इफेक्ट जो होता है वो नेगेटिव होता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एंजल कर्व आपका क्यों दिखाता है? मैं आपको ऑप्शंस पढ़ के नहीं सुना समझा रही, आपको ये समझा देती हूँ। एंजल कर्व में एक तरफ आपका जो आप कमोडिटी कंज्यूम करते हो डिफरेंट डिफरेंट लेवल की, दूसरी तरफ आपका इनकम होता है, और जो आपके इनकम के डिफरेंट डिफरेंट लेवल और कंजप्शन के डिफरेंट डिफरेंट लेवल के बीच संबंध को बताए वही कर्व आपका एंजल कर्व होता है। और नॉर्मल गुड में आपका एंजल कर्व पॉजिटिवली स्लोप होता है। तो एंजल कर्व आपको क्या बताता है, various amount of goods that a consumer would be willing to purchase at various level of income. Option number second यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में है इस डायग्राम के अंदर ये क्या है आपका इनकम कंजप्शन कर्व है। इसमें ये क्या शो कर रहा है, एक तरफ आपके पास एक्स गुड है, एक तरफ वाई गुड है, ये इस तरह से बना है ना। तो आपको बताना है एक्स इन्फीरियर है या वाई इन्फीरियर है, एक्स नॉर्मल है, वाई इन्फीरियर है। अब इस क्वेश्चन में देखिए, कंज्यूमर जिसको ज़्यादा लेना चाहता है वो हमेशा नॉर्मल गुड होती है। इनकम कंजप्शन कर्व, उसके बाद दोनों ऑप्शन देना, वो एक्स भी ले सकती थी, वो वाई भी ले सकता था, वो लेकिन डिमांड किसकी बढ़ाता जा रहा है, एक्स को वो लेना चाह रहा है, उसकी तरफ वो मुंह उसने मोड़ लिया, तो जिसकी तरफ मुंह मोड़ लिया, जिसको वो लेना चाह रहा है वो हो जाएगी उसकी नॉर्मल गुड, और वाई गुड को वो नहीं लेना चाहता तो वाई हो जाएगी इंफीरियर गुड, एक्स हो जाएगी नॉर्मल गुड। तो इसीलिए X is a normal and Y is a inferior. Option number third आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला है इन अबव डायग्राम कंज्यूमर का जो सरप्लस होता है वो क्या होता है। अब आप लोगों को पता है डायग्राम है ये, इस डायग्राम में कंज्यूमर किसी भी कमोडिटी का प्राइस सी तक देना चाहता है, लेकिन एक्चुअल में उसको प्राइस देना पड़ता है पी तक। तो सी पी ई ये जो पार्ट होता है ना, क्योंकि उसको ओ पी प्राइस देना पड़ रहा है, एक कंज्यूमर जो है ओ सी प्राइस देने के लिए तैयार है, लेकिन उसको कितना प्राइस देना पड़ रहा है, ओ पी प्राइस उसको देना पड़ रहा है। तो यहाँ सी पी ई ये उसका कंज्यूमर का सरप्लस होता है। तो यहाँ पर देख लिए C P E option number second आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला है, which of the following is considered as a second law of Gossen. आप लोगों को मैंने अभी समझाया, फर्स्ट लॉ आप उनका law of diminishing marginal utility था, लेकिन सेकंड लॉ उनका law of equi marginal utility. Equi marginal utility कि एक कंज्यूमर जो है ना अपनी इनकम को डिफरेंट डिफरेंट गुड्स पर, अगर दो गुड्स पर इस तरह से खर्च करता है कि लास्ट जो रुपीज़ उसने खर्च किया दोनों ही गुड्स पर, उसकी वहाँ पर यूटिलिटी क्या होनी चाहिए, मार्जिनल यूटिलिटी सेम होनी चाहिए। ठीक है, जैसे एक एग्जांपल से समझा देती हूँ। मान लो एक कंज्यूमर है, एक्स कमोडिटी की चार चीज़ें लेता है, चार लेता है एक्स, वाई को लेता है दो। तो आपने क्या देखा, वाई पर उसने दो रुपये खर्च किए, एक्स पर चार रुपये, उसके पास छः रुपये थे। तो उसको यहाँ चार से मिलने वाली यूटिलिटी और इस सेकंड से मिलने वाली यूटिलिटी बराबर होती है, तो यही इक्वी मार्जिनल प्रिंसिपल रहता है। तो यही इसका गोसिन का सेकंड लॉ था। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, who initially propounded the law of diminishing marginal utility. अभी मैंने आपको बताया law of diminishing marginal utility Gossen का फर्स्ट लॉ था और law of equi marginal utility Gossen का सेकंड लॉ है, लेकिन यहाँ पर फर्स्ट लॉ पूछा है तो ये गोसिन ने दिया था। तो ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। आज हमारा आरपीएससी का पीजीटी ECONOMICS का 2018 का Question Paper कंप्लीट हो गया है। आप लोग ये मत सोचिए कि ये आरपीएससी का है तो ये राजस्थान के स्टूडेंट्स के लिए है। ECONOMICS के जितने भी क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस करते रहोगे, आपको किसी भी एग्जाम में वो हेल्प कर देंगे।
अब आने वाली वीडियो में हम htet ECONOMICS में जो स्टैटिस्टिकल जो पोर्शन होता है उससे काफ़ी क्वेश्चंस पूछे होते हैं। या तो हम क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करेंगे या कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स वो हम डिस्कस करेंगे। अब हम वो प्रिपरेशन स्टार्ट कर देंगे। आई होप सो आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगता है, समझ आता है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को शेयर करो, क्योंकि आप लोग शेयर करते हो एंड सब्सक्राइब करते हो तो मुझे मोटिवेशन मिलता है। And thank you so much for watching this.